अर्चन कोशिक ने लिखा है सम्मंधों के उतार चड़ाओ से उपजी प्रग्या आदत और समझ के बीच जोलती रहती है लगता है सजक चुनावना होकर एक एकसिडेंटल लर्निंग है बेवारिक तमझ नहीं बन रही है कुछ कहें प्रभू अर्चनाजी जो आपने लिखा है ऐसा हो सकता है एकसिडेंटल लर्निंग यानि कि अचानक आ गई कोई समझ जिसको हमने जड़े नहीं पैदा करने दी लेकिन अगर सम्मंधों के उतार चड़ाओ से कोई प्रग्या पैदा होई है तो उस प्रग्या को स्तमालना होगा आदत और स्तमझ के बीच जो डामाडोल होती है वो सारी प्रग्या उसके बारे में हमको थोड़ा सा अवेयर होना पड़ेगा क्योंकि जिन्दगी में जब भी कोई कीमती चीज होती है उसको थोड़ा हमको सम्मालना पड़ता है अन्य था अगर हम उसको नहीं सम्मालेंगे तो आग्तों का धाचा भी बड़ा प्रभावी होता है वो आग्तों का धाचा फिर हमको खींच लेगा उसी चीज में तो जो प्ग्या आई है उसको हमें अलग से हाईलाइट करके अपने पास सम्हाल लेना चाहिए। ये मक्खन निकालने जैसी बात है जैसे हमने मक्खन निकाला दूद से या दही से दही सको बिलो करी निकालते हैं तो जब मक्खन निकलता है तो उसको वहां से हटा लेते हैं उसको अलग जगे रख लेते हैं तो मक्खन की साथकता अगर हम उसको वहीं पढ़ा रहने दें तो तो धीरे धीरे वो फिर उसमी में गड़ मड़ होने लगेगा आदतें इतनी आसानी से पीछा नहीं छोड़ती क्यों कि वो भी धाचा है न मन का आदतों को भी तो हमने पानी देकर सीज़ कर बड़ा किया है तो वो भी हमें पीछा करती है हमको यह देखना होता है कि हमको यहाँ पर प्रमुक्ता किस चीज को देनी है तो अपनी प्रग्या को प्रमुक्ता देनी है कि यह बात समझ में आई है यह कीमती है और इसके साथ हम चलेंगे एक्सिडेंटल लर्निंग हम कह सकते हैं शद लेकिन सारी लर्निंग ही क्यों देखा जाए एक्सिडेंटल ही है एक्सिडेंटल का मतलब क्या कुछ ऐसी परस्थिती बनी जिससे हमने कुछ समझा यहाँ तक कि जब मुझे सुना जा रहा है और किसी के अंदर कोई समझ एकदम से अवतरित होती है एक्सिडेंटल ही लर्निंग होगी क्योंकि टेलू रोटीनी थे कि हाँ हाँ तो रोज बोलते हैं और सुनते हैं हम बैठें बिल्कुल सुन रहें उनका टीवी भी चल ला है घर में और दस काम भी चल लें सुन रहें सुन रहें बात क्लिक नहीं कर रहें क्योंकि वो रोटीनी धाचे से उसको सुना जा रहें अचानक एक दिन हमारे अंतरमन की परिस्तिती अलग है हमारे बाहरी जीवन की कुछ परिस्तिती अलग थी हम कुछ बहुत चौकनने थे हम हमारे अंदर का जो गाता गरन था बड़ा ही जागरूप था फर्टाइल था संबेदन से ही था और हम सुन रहे थे अचानक एक शब्द गिरा एक बात गिरी और एक विस्पोट हो गया बात समझ में आगी ओ ये है बात तो वो भी एक्सिडेंटल ही लेर्निंग होई क्योंकि परिष्थितियां वैसी निर्मित हो गई थी लेकिन जब वो हो गई तो हमने उसको समाल लिया सीप में आकर गिरे एक मोती की तरह तो प्रग्या समझ एक ऐसी चीज होती है जिसको समालने की हमको ट्रेनिंग नहीं दी गई हमको जीवन में ट्रेनिंग क्या बच्पन से मिल जाती हर खराब बात को समाल सहेज के रखो नहीं होता ऐसा लोग कहते हैं कि तमाम ऐसी नकरात्मक आक्तों के शिकार बने रह जाते हैं क्यों क्योंकि वो उसी पर अपना इतना ध्यान लगाए बैठे रहते हैं बहुत ही सम्मान से शुईकार से समालने की आदत डालने पड़ेगी फिर ब्यभारिक समझ बने या कब बने इसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो रातो रात हमारी ब्यभारिक जीवन में नहीं आजाती जैसे मान लो हमको सम्मन्दों में थोड़ा चिड़चिड़ेपन की आदत थी हमको थोड़ा रियक्षन देने की आदत थी प्रतिक्रिया अत्मक रियक्षनरी हमारे एटिट्योड था, स्वभाव था और हमारे अंदर एक ऐसी धारा उतर आई समझ की जो हमारे सारे अंतर जगत को बिलकोल एक समस्वर्टा में एक हार्मनी में ले आई तो हम चाहते हैं कि कल से ही जब हम बैवहारिक जगत में आएं तो हम उतना ही संतुलित और सांत बैवहार करें लेकिन आदत वो चड़चड़ेपन की प्रतिक्रिया देने की पुरानी है तो एकदम से नहीं होगा लेकिन अगर हमने अपनी उस तमझ को अपने अंदर गटे उस रुपांतरण को सहे जा उसको बस अपने अंदर समाल लिया तो एक दिन अचानक जब वो चड़चड़ा पन उठ रहा होगा और हम देखेंगे कि अब वो हमारे अंदर से नहीं आया एक दिन जैसे हमारे अंदर से प्रतिक्रिया उठ रही थी नहीं उठी उसकी जो strength है उसका जो hold है उसकी जो पकड़ है वो लूज हो जाती कबीर इसी के लिए कहते हीरा पायो गांट कठियायो क्या मतलब होता है इसका समझ एक हीरे की तरह प्रग्या एक हीरे की तरह जब मिला तो गांट लगा के उसको बस रख लिया अपने पास सम्हाल कर अब ये अपना काम करेगा धीरे धीरे अपना काम करेगा हीरे से भी ज़्यादा अच्छा उदाहरण है देखा जाए कि हर समझ एक गर्ब की तरह होती है हमारे जीवन के गर्ब में कोई समझ प्रवेश कर गई तो वो जो हाथ, पैर, आप, कान, बच्चे के निर्मित होते हैं उनका अपना एक टाइम है, उनका एक पैटरन है उसको वक्त देना है हमको, उसको हमें इंतजार के साथ सीचना है यह नहीं कि आज कंसीव हुए हो, कल हमने अल्टर साउंड में देखा अच्छा सब ठीक बढ़िया, बिल्कुल हाथ, पैर, नाक, कान सब फिट और हम तीसरे दिन ही होम डिलिवरी करा लिए उसकी हमने नेचर ने ऐसा होम डिलिवरी का आप्शन नहीं दिया है उसने वो डिलिवरी का आप्शन दिया है, लेकिन वो पूरा नौ महिने का टाइम ले ही लेना है उसको तो समझ भी ऐसे ही गरप में प्रवेश करने की तरह होती हमारे अंदर वो प्रग्या तो उसको वैसे ही अपने अंदर समाल लीजिए उसको स्थिंचिए उसको पोशन दीजिए उसको नरिश्मेंट दीजिए किस चीज का अपने श्मरण का अपने ध्यान का अपने अवधान का अपने कंटेंप्लेशन उसके उपर जो चिंतन आप डालेंगे उसका और उसको बैभारिक जगत में लाने के कोई जलबाजी मत करें रातो रात कोई बिल्कुल वैसा बैभार नहीं करने लगता एक दिन अचानक हम पाएंगे कि उसके आख, कान, नाख उस समझ के सब उगाएं उस समझ जो अभी बिल्कुल कंसीब हुई थी वो परिपक्क हो गई है और अचानक परिवर्तन ना जाएक बैभारी जगत में जो परिवर्तन नहीं दिखता है वो इसलिए क्योंकि जलबाजी म नहीं होती है क्योंकि यह मिद्स डाल दिया गया लोग के अंदर इस्प्रिच्वल टांस्फरमेशन कहीं पेड के नीचे कहीं जाड के नीचे बैठे हुए थी लोग अचानक कोई बिश्पोट हुआ उनके अंदर और वो उठे आँख फुली सब सांथ सब रोशन हो गया यह कलपना डाल दी गई ऐसा नहीं होता उसको आने में वक्त लगता है उसको बैवहारिक जगत में आने में वक्त लगता है चीजों को तो उसको वक्त देना है लेकिन वक्त के बीच में जो करना है उसको समहाल लेना है गर्ब की तरह हीरे की तर सम्हाल के चले तो एक दिन वो हमारी practical reality बैवहारिक यथार्थ में बदल जाते इतना ही करना बांकी सब दिर दिरे होगा कर लोगका अरड़ करी अार्ड़ को करना ही resonates तो हुआ काई है k कर दो कर दो